इस लेक्चर में गुड गवर्नेंस के बारे में डिस्कस करेंगे। ये रिसेंटली न्यूज में क्यों है, पहले इसके बारे में डिस्कस करेंगे, फिर इसे जानेंगे कि ये क्या है गुड गवर्नेंस। ये लगभग हर साल एक दो साल छोड़ के इसके बारे में कुछ ना कुछ मेंस में पूछा ही जाता है यूपीएससी में। तो यूनियन गवर्नमेंट ने अभी 20 दिसंबर से 26 दिसंबर तक गुड गवर्नेंस वीक लॉन्च किया है, इस वजह से ये न्यूज में आया गुड गवर्नेंस। ये इसलिए लॉन्च किया, जो भी पब्लिक की ग्रीवेंसेज हैं, ग्रीवेंसेज का मतलब दुख, समस्याएँ, जो भी जनता की समस्याएँ, उनको कैसे डिस्पोज किया जाए, कैसे उनका निपटारा किया जाए और सर्विस डिलीवरी को कैसे इंप्रूव किया जाए विलेज लेवल पे, ग्रामीण क्षेत्र में जो सर्विस पहुंचाई जाती है गवर्नमेंट के जरिए, तो इसको कैसे इंप्रूव किया जाए, इसको बढ़ावा देने के लिए ये गुड गवर्नेंस वीक लॉन्च किया। तो गुड गवर्नेंस का मतलब भी क्या है? मतलब भी यही है कि गवर्नमेंट का पब्लिक से कैसे कनेक्टिविटी बढ़े, यानी कि गवर्नमेंट जो भी सर्विस देती है वो सर्विस में एफिशिएंसी कैसे इंप्रूव हो। यानी कि जैसे मान लो गवर्नमेंट कुछ स्कीम चलाती है, योजना, उसका लाभ पब्लिक तक, कॉमन पीपल तक कैसे पहुंचे, उसको इंप्रूव करना, यानी कि आसानी से लोग स्कीम का, योजना का लाभ उठा सकें, यही है गवर्नेंस और गुड गवर्नेंस। इसमें देखो बहुत सारे इवेंट चलाए जा रहे हैं। एक कैंपेन ये चलाया, अभियान प्रशासन गाँव की ओर, यानी कि एडमिनिस्ट्रेशन टुवर्ड्स विलेज, ये चलाया ताकि सिटीजन को लाभ मिल सके गवर्नेंस का। 25 दिसंबर को हर साल गुड गवर्नेंस डे मनाया जाता है हमारे देश में। क्यों? क्योंकि इस दिन 25 दिसंबर को जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थे हमारे पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी, उनकी बर्थ एनिवर्सरी, जन्मदिन होता है 25 दिसंबर को। इसी दिन गुड गवर्नेंस डे सेलिब्रेट करते हैं, हम ऑब्जर्व करते हैं। इसमें सिटीजन सेंट्रिक गवर्नेंस को प्रमोट करना है, सर्विस डिलीवरी को प्रमोट करना है, और जो 75 साल आज़ादी के हमारे पूरे हो गए हैं उसके उपलक्ष्य में आज़ादी का अमृत महोत्सव हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, उसी का पार्ट की तरह ये मनाया जा रहा है इस साल गुड गवर्नेंस वीक। वैसे तो पिछली बार भी ये सेलिब्रेट किया था। जो गवर्नेंस इनिशिएटिव है गवर्नमेंट के, वेरियस गुड गवर्नेंस इनिशिएटिव जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने लिए हैं, तो इसमें टारगेट है वो हाईलाइट करना। इसका जो बहुत सारे गुड गवर्नेंस प्रैक्टिसेस होती हैं उनकी एग्जीबिशन लगाई गई है इसमें। जो सेंट्रल मिनिस्ट्रीज की मान लो बिल्डिंग है कहीं पे, या कहीं पे सेंट्रल मिनिस्ट्रीज के ऑफिस बने हुए हैं, या कहीं और ऑफिस बने हुए हैं, तो उनमें ये एग्जीबिशन प्रदर्शनी लगाई जाती है कि गुड गवर्नेंस जो है इसमें कौन-कौन से इवेंट्स चलाए जा रहे हैं, उनकी प्रदर्शनी यानी कि एग्जीबिशन लगाई जाती है। इसमें कई सारे इवेंट्स हैं जैसे ईज ऑफ लिविंग या next, next phase of reform क्या होगा ये बर्डन को रिड्यूस करने के लिए। एक जो department of administrative reform and programme implementation है, ये वर्कशॉप वगैरह शेयर करता है, यानी कि बेस्ट प्रैक्टिसेस क्या है गुड गवर्नेंस हमारे देश में लाने के लिए, उनको डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट के बीच में शेयर करता है। इसमें इस इवेंट में जो इवेंट होते हैं गुड गवर्नेंस के दौरान, इस वीक के दौरान। मिशन कर्म, कर्मयोगी, ये भी हाईलाइट इसमें किया गया, मिशन चलाया था एक सेंट्रल गवर्नमेंट ने। गुड गवर्नेंस वीक पोर्टल, एक पोर्टल भी लॉन्च किया गवर्नमेंट ने। ये एक वेबसाइट होगी इंटरनेट पे जिसमें जितने भी स्टेट या यूनियन टेरिटरी में जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर होते हैं भाई साहब, जैसे आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो, जब आप कलेक्टर बनोगे आईएएस, तो ये ऑनलाइन पोर्टल पे जितने भी उन्होंने प्रोग्रेस किए है, अचीवमेंट किए हैं, इस पोर्टल पे वो सारे बताएँगे, आसानी से वो एक्सेस भी कर सकते हैं और उन्हें अपलोड करेंगे इस पे डॉक्यूमेंट्स। तो प्रशासन गाँव की ओर ये जो लॉन्च किया अभियान, यानी कि रूरल एरियाज में, ग्रामीण क्षेत्र में गुड गवर्नेंस को पहुंचाना, इसका मेन लक्ष्य है, टारगेट है। तो ये गवर्नेंस क्या है और इसके मेन कंपोनेंट क्या है, यानी कि कौन-कौन सी चीज जरूरत है जो गवर्नेंस को प्रमोट करती हैं। गवर्नेंस का मतलब यह है कि एक process of decision making, decision लेने का एक प्रोसेस है या process by which decision are implemented, यानी कि ऐसा प्रोसेस, ऐसा प्रक्रिया जिसमें डिसीजन को लागू किया जाता है या लागू नहीं किया जाता है। यानी कि मेन मकसद इसका यही है गवर्नेंस और गुड गवर्नेंस का, यानी कि जो भी गवर्नमेंट योजना चलाती है उसका लाभ सिटीजन तक पहुंचे, नागरिक तक पहुंचे, सभी लोगों तक पहुंचे। बहुत सारे इसमें गवर्नेंस के सेवरल कंटेक्स्ट में यूज किया जाता है गवर्नेंस, चाहे कॉर्पोरेट गवर्नेंस हो, इंटरनेशनल गवर्नेंस हो, नेशनल गवर्नेंस हो या लोकल गवर्नेंस हो। इसमें देखो एट प्रिंसिपल हैं गुड गवर्नेंस के, ये यूनाइटेड नेशन ने आइडेंटिफाई किए हैं। जब भी आप गुड गवर्नेंस के बारे में लिखो तो यूनाइटेड नेशन द्वारा आइडेंटिफाई किए ये आठ सिद्धांतों के बारे में जरूर लिखोगे। एट प्रिंसिपल कौन कौन से हैं? पहला है, अगर गुड गवर्नेंस को प्रमोट करना है तो पार्टिसिपेशन होना चाहिए। पार्टिसिपेशन यानी कि हिस्सेदारी किसकी होनी चाहिए? आम लोगों की, यानी कि पीपल्स की हिस्सेदारी होनी चाहिए डिसीजन मेकिंग में, उनकी वॉइस होनी चाहिए, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। या तो वो डायरेक्टली हिस्सेदारी करें या फिर उनका कोई इमीडिएट इंस्टीट्यूशन के थ्रू। जैसे देखो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन है, तो पंचायती राज जब इंस्टीट्यूशन को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दिया, संवैधानिक दर्जा 1992 में, सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किए थे जो, उनके थ्रू क्या हुआ, लोकल लेवल पे, विलेज लेवल पे भाई साहब इलेक्शन होता है और सरपंच बनता है। जब इलेक्शन तो पहले भी होता था, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दे दिया इसको, संवैधानिक दर्जा, यानी कि लोग अब क्या है, लोगों के पास वॉइस है कि वो अपनी बात रख सकते हैं पंचायत में। तो ये एक तरह से पार्टिसिपेशन हुआ लोगों का। तो गुड गवर्नेंस के लिए पार्टिसिपेशन जरूरी है। दूसरा इसका प्रिंसिपल है सिद्धांत rule of law. Rule of law देखो लागू होना चाहिए ताकि फेयर और इंपार्शियल डिसीजन ली जा सकते हैं। फेयर इंपार्शियल का मतलब पक्षपात ना हो किसी के रिगार्डिंग, किसी के फेवर ना करें। नेक्स्ट है ट्रांसपेरेंसी। ट्रांसपेरेंसी भी होनी चाहिए, अगर इंफॉर्मेशन फ्रीली फ्लो होना चाहिए इंफॉर्मेशन का। ये डायरेक्टली देखो जो भी इंफॉर्मेशन है किसी को लेनी है अवेलेबल होनी चाहिए, और ताकि वो अंडरस्टैंड कर सकें किसी योजना के बारे में इंफॉर्मेशन हो या किसी प्रोग्राम के बारे में इंफॉर्मेशन हो, वो अवेलेबल होनी चाहिए पब्लिक के लिए, ताकि ट्रांसपेरेंसी इंक्रीज हो, मॉनिटर किया जा सके उसके बारे में। नेक्स्ट है रेस्पॉन्सिवनेस। रेस्पॉन्सिवनेस का मतलब है कि एक रीजनेबल टाइम फ्रेम में जो भी स्टेक होल्डर हैं वो कोई भी प्रोग्राम या स्कीम है, जितना भी उसका टारगेट है उस टारगेट के अंदर उसको फुलफिल करने की कोशिश करें। नेक्स्ट है कंसेंसस ओरिएंटेशन। कंसेंसस का मतलब है सहमति। जितने भी डिफरेंट इंटरेस्ट हैं सोसाइटी में, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट पीपल हैं, तो उनमें मेडिएशन होना चाहिए, यानी कि बेस्ट इंटरेस्ट सर्व होना चाहिए होल कम्युनिटी के लिए, यानी कि उनके हिसाब से उन्हें क्या ज़रूरत है उसके हिसाब से फुलफिल होना चाहिए। नेक्स्ट है इक्विटी, जितने भी रिसोर्सेज हैं वो देखो हर एक आदमी में इक्वली बंटने चाहिए। हमारे इंडिया के जो रिसोर्सेज हैं या कोई स्कीम चलाई जाती है मान लो पुअर पीपल के लिए, तो जो मोस्ट वनरेबल सेक्शन है यानी कि गरीब से गरीब लोग हैं, उसके पास भी अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए कि वो रिसोर्सेज का इक्वली फायदा उठा सके। नेक्स्ट है इफेक्टिवनेस एंड एफिशिएंसी। देखो ये क्या है, जो भी रिसोर्सेज है उनका बेस्ट यूज हो, यानी कि कम से कम रिसोर्सेज में ज़्यादा से ज़्यादा लाभ बेनिफिट लिया जा सके, ये एक तरीका होना चाहिए। नेक्स्ट है अकाउंटेबिलिटी। अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए कि जो भी पब्लिक ऑफिशियल हैं वो पब्लिक के लिए अकाउंटेबल हों, इंस्टीट्यूशनल स्टेक होल्डर के लिए अकाउंटेबल हों, यानी कि अपनी ड्यूटी सही से करें, जिम्मेदार हों, जो भी वो डिसीजन लें अपनी जिम्मेदारी लें। अब चैलेंजेस क्या हैं, ये तो कंपोनेंट इसके प्रिंसिपल पूरे हुए, यानी कि गुड गवर्नेंस के सामने इंडिया में क्या क्या चैलेंजेस हैं, क्या क्या चुनौतियाँ हैं। पहला है वुमेन एम्पावरमेंट, महिला सशक्तिकरण। ये हमारे देश में देखो ये एडिक्वेटली नहीं है महिला सशक्तिकरण, ना ही गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन में और अदर अलाइड सेक्टर है उनमें जो महिला का रिप्रेजेंटेशन है बहुत ही कम है। नेक्स्ट है करप्शन, भ्रष्टाचार भाई साहब हर एक डिपार्टमेंट में फैला हुआ है, ये मेजर ऑब्स्टेकल है गुड गवर्नेंस की क्वालिटी को इंप्रूव करने के लिए। ऑब्स्टेकल का मतलब बाधा, यानी कि गवर्नेंस के सामने क्या करप्शन एक बाधा है, क्योंकि जो पब्लिक ऑफिशियल होते हैं, अफसर होते हैं, गवर्नमेंट अफसर, वो भ्रष्टाचार करते हैं तो फिर जो स्कीम का, योजना का लाभ पीपल तक नहीं पहुँच पाता है, सारा पैसा तो वही हड़प लेते हैं। नेक्स्ट है डिले इन जस्टिस। जब मान लो कोर्ट में बहुत केस चलते हैं, बहुत सालों तक चलते हैं, और जब डिले होगा तो भाई साहब न्याय नहीं मिलता, टाइमली न्याय, तो उनके अधिकारों का कॉमन मैन है जो, उनके अधिकारों का उल्लंघन होता है, तो कॉमन मैन टाइमली जस्टिस प्राप्त नहीं कर पाता है। तो ये एक तरह से गवर्नेंस को जल्दी से, गुड गवर्नेंस को प्रमोट करने से रोकता है। नेक्स्ट है centralisation of administration system. Centralisation का मतलब है जब पावर, जो अथॉरिटी है वो एक के ही पास हो, यानी कि जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट के पास सारी अथॉरिटी हो, तो ये क्या गुड गवर्नेंस को रोकती है। जैसे मान लो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन है, पंचायती राज इंस्टीट्यूशन बना दिया भाई साहब, सरपंच के लिए इलेक्शन होता है, लेकिन उनके पास ज़्यादा पावर नहीं होती, ना ही उनके पास फंक्शनरीज होते हैं, एक्सपर्ट होते हैं, उनके पास एक्सपर्ट भी नहीं होते और ना ही उनके पास इतना फंड्स होता है, यानी कि इनएडिक्वेट फंड्स होता है। ना तो फंड्स है, ना फाइनेंशियल पावर है, ना ही फंक्शनरीज हैं, ना तो एक्सपर्ट है उनके पास, ना ही उनके पास फाइनेंशियल ऑटोनॉमी है, यानी कि वो टैक्स वगैरह भी नहीं लगा सकते। बहुत स्टेट गवर्नमेंट ने, बहुत सारी स्टेट गवर्नमेंट ने फाइनेंशियल पावर भी उनको डिवोल्यूशन नहीं किया है, तो ये भी एक रोड ब्लॉक है गुड गवर्नेंस में। नेक्स्ट है क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स। क्रिमिनलाइजेशन का मतलब है यानी कि राजनीतिकरण, राजनीति में ये अपराधीकरण, राजनीति का अपराधीकरण हिंदी में बोलेंगे। क्रिमिनलाइजेशन यानी कि क्रिमिनल्स जब पॉलिटिक्स में आ जाते हैं, मान लो बहुत सारे ऐसे पर्सन है, देखो बहुत ज़्यादा डिबेट चल रही होती है इस पर लगभग हर दिन, आप न्यूज़ में देखते होंगे, बहुत सारे ऐसे पॉलिटिशियन हैं, केस चलते रहते हैं, किसी ने मर्डर किया है, किसी ने कुछ कर दिया है, रेप किया है, और वो तब भी इलेक्शन जीत के यानी कि बने रहते हैं एमपी एमएलए, केस चल रहे हैं भाई साहब उन पर। तो ये जो होती है साठ गांठ नेक्सस किसके बीच में, पॉलिटिशियन, सिविल सर्वेंट, बिजनेसमैन के बीच, तो ये पब्लिक जो पॉलिसी है उनको बनाने में उनको प्रभावित करते हैं, क्योंकि ये क्या करते हैं, जो मान लो बिजनेसमैन किसी ने फ़ायदा पहुंचाया है, किसी ने मान लो फंडिंग किया पॉलिटिशियन को इलेक्शन लड़ने में, और वो पहले से ही भाई साहब क्रिमिनल है, तो ये बिजनेसमैन जिसने सहायता पहुंचाई है ये इसके लिए, इसके फ़ायदे के लिए पॉलिसी बनाने के लिए सपोर्ट करेगा। यानी कि गवर्नेंस के मामले में क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स एक रोड ब्लॉक है, ये भी चैलेंजेस है। एनवायरमेंटल सिक्योरिटी, सस्टेनेबल डेवलपमेंट, इनको अचीव करना ये भी भाई साहब एक चैलेंजेस है। ग्लोबलाइजेशन, लिबरलाइजेशन, मार्केट इकोनॉमी, ये भी चैलेंजेस है इनके भी। अब इंडिया ने कौन कौन से इनिशिएटिव लिए हैं गुड गवर्नेंस को इंप्रूव करने के लिए, ये देखो भाई साहब, पहला है गुड गवर्नेंस इंडेक्स, इंडिया ने ये चलाया। Ministry of personnel public governance, ये ग्रीवेंसेस एंड पेंशन, ये वाली मिनिस्ट्री ने चलाया ताकि जो गवर्नेंस का स्टेटस है हमारी कंट्री में डिटरमाइन किया जा सके, निश्चित किया जा सके। और इसमें देखो बहुत सारी जो स्टेट गवर्नमेंट और यूनियन टेरिटरी की गवर्नमेंट है उनके लिए ये इनिशिएटिव लिया ताकि वो ना अपने स्टेट यूनियन टेरिटरी में इनिशिएटिव लें कुछ गुड गवर्नेंस को इंप्रूव करने के लिए, और उनकी इसमें रैंकिंग दी जाती है कि कौन सा स्टेट, कौन सी यूनियन यूनियन टेरिटरी किस रैंक पे है। एक है नेशनल ई गवर्नेंस प्लान, ये गवर्नमेंट ने चलाया। इसमें सारी जो भी गवर्नमेंट सर्विसेज हैं वो कॉमन मैन के लिए एक्सेसिबल हों अपने लोकल लेवल पे, यानी कि अगर कोई गांव विलेज एरियाज में रहता है तो उनको सारी सर्विस उनके गांव में ही उपलब्ध हो, उनके गांव के आसपास कुछ किलोमीटर दूरी पे ये कॉमन सर्विस सेंटर बना दिया जाए। कॉमन सर्विस सेंटर के जरिए, यानी कि कॉमन सर्विस सेंटर बोल लो या कॉमन सर्विस डिलीवरी आउटलेट बोल लो, वहाँ पे वो जाके मान लो उन्हें आधार कार्ड बनवाना है या मान लो कुछ पैन कार्ड बनवाना है, राशन कार्ड बनवाना है, या गाँव के और कोई रेजिडेंस सर्टिफिकेट बनवाना है, कुछ भी सर्विस लेनी है उन्हें, तो वो उस सर्विस सेंटर पे जाके बनवा सके, अप्लाई कर सके। तो ये सर्विस पहुंचानी है। इसके जरिए एफिशिएंसी, ट्रांसपेरेंसी को सुनिश्चित करना है और उन्हें अफोर्डेबल कॉस्ट पे, कम कीमत पे वो सर्विस उपलब्ध हो सके, ये उन्हें सर्विस प्रोवाइड करना है इसके through, national e governance plan के through. Next, right to information act 2005 में बनाया गवर्नमेंट ने। ये भी किस लिए? ट्रांसपेरेंसी को इंप्रूव करने के लिए, ताकि पीपल को एक तरह से चॉइस दी, वॉइस दी कि कोई भी पीपल जाके इन्फॉर्मेशन ले सकता है किसी के भी रिगार्डिंग, किसी भी डिपार्टमेंट से। नेक्स्ट है, कुछ और इनिशिएटिव भी लिए गवर्नमेंट ने, जैसे नीति आयोग बनाया, मेक इन इंडिया प्रोग्राम चलाया, सीवीसी, सीबीआई और लोकपाल, ये करप्शन को रिमूव करने के लिए, एलिमिनेट करने के लिए ये बॉडी बनाई CVC, central vigilance commission, central bureau of investigation CBI और लोकपाल। तो यही था इसमें।